नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज गया पहुंचे थे। देखिए, इंडिया की बैठक में शामिल होने पहुंचे नीतीश कुमार अब लौट आए हैं। दिल्ली से वापस वे पटना लौट आए हैं और पटना से सीधा वह पहले अपने घर ना जाकर सीधा बोध गया पहुंचे हैं। बोध गया में बौद्ध धर्म के चौदहवें गुरु पावन दलाई लामा से मिलने पहुंचे। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं बोध गया की नीतीश कुमार जब इंडिया की बैठक में शामिल होने दिल्ली पहुंचे थे तो उन्होंने वहां कुछ नहीं कहा। इंडिया की बैठक में वो शामिल हुए हैं, जिसके बाद कई सारे कयास लगाए जा रहे हैं। हालांकि ममता बनर्जी की ओर से जब मल्लिकार्जुन खड़गे, जो कि कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका नाम आगे प्रस्ताव किया गया है, प्रस्तावित किया गया है पीएम पद के फेस के लिए, पीएम पद के उम्मीदवार के लिए, तो ऐसे में नीतीश कुमार को झटका लगा है, नीतीश कुमार के समर्थकों को भी झटका लगा है। लेकिन नीतीश कुमार जब Bihar पहुंचे हैं, वापस लौट कर आए हैं इंडिया की मीटिंग में शामिल होने के बाद, गैर भाजपाई दलों के समूह की इस बैठक में शामिल होने के बाद, तो नीतीश कुमार ने आज कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन वे दलाई लामा से मिलने पहुंचे हैं। तस्वीर देखिए, ये कार्यक्रम पहले से प्रस्तावित था जहां नीतीश कुमार पहुंचे हैं। नीतीश कुमार ने अंगवस्त्र दिया है, पुष्पगुच्छ दिया है। दलाई लामा से उनका रिश्ता काफ़ी पुराना रहा है। पटना में भी जब बुद्धा स्मृति पार्क बनकर तैयार हुआ था तो उसके शुभारंभ में दलाई लामा शिरकत करने पहुंचे थे। बौद्ध धर्म के चौदहवें जो गुरु हैं पावन दलाई लामा, उनसे मुलाकात करने नीतीश कुमार जब पहुंचे, वहाँ की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। कई तस्वीरें निकल के आई हैं, उनसे आपको अवगत करा रहे हैं। नीतीश कुमार आज फिर पटना के वेटनरी ग्राउंड भी पहुंचे थे, जहां पर 10 करोड़ रुपए का जो भैंसा है, द ग्रेट बुल भोलू, उससे भी मुलाकात की है नीतीश कुमार ने। वहाँ की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। तो नीतीश कुमार को लेकर देखिए बहुत सारे कयास लगाए जा रहे हैं, नीतीश कुमार आगे क्या फैसला लेंगे, क्योंकि नीतीश कुमार बताया जा रहा है कि नाराज़ चल रहे हैं। नीतीश कुमार पटना तो पहुँच गए हैं, फिलहाल अपने सरकारी आवास एक अन्य मार्ग पहुँच चुके हैं कार्यक्रम में शामिल होने के बाद, लेकिन नीतीश कुमार आगे क्या फैसला लेंगे ये देखना होगा। नीतीश कुमार अभी उनतीस तारीख को कार्यकारिणी की बैठक है जेडीयू की, उसमें क्या बातें होती हैं, क्या नीतीश कुमार दोबारा पार्टी की कमान संभालेंगे, कई सारी चर्चाएं हो रही हैं, लेकिन नीतीश कुमार क्या फैसला लेंगे। देखिए, नीतीश कुमार के फैसले पर जब बात आती है, नीतीश कुमार जब फैसला लेते हैं तो दाएं हाथ से फैसला लेते हैं तो बाएं हाथ को भी पता नहीं चलता, ये बातें भी सच हैं। नीतीश कुमार जब बौद्ध धर्म के चौदहवें गुरु पावन दलाई लामा से मिलने पहुंचे हैं, महाबोधि मंदिर में भी उन्होंने दर्शन किया है, पूजा की है। तस्वीर तमाम आपको दिखा रहे हैं, तो ये अलग तस्वीर निकल के आ रही है बोध गया से। नीतीश कुमार अब आगे क्या करते हैं, क्या फैसला लेते हैं, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। देर शाम को लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव भी पटना पहुंच जाएंगे, देखना होगा। सीट शेयरिंग की बात होनी है। कल जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने भी कहा है, जब नीतीश कुमार ने पार्टी के सभी सांसदों से मुलाकात की है दिल्ली में, उसके बाद ललन सिंह ने कहा है कि पंद्रह बीस दिनों के अंदर सीट शेयरिंग की बात फाइनल हो जाएगी। यानी कि क्या इकतीस दिसंबर से पहले या फिर खरमास बीतने से पहले, यानी कि चौदह जनवरी से पहले Bihar में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय होगा। तो फिर जेडीयू कितने पर लड़ेगी, आरजेडी कितने पर चुनाव लड़ेगी, ये बात देखनी होगी। आप लाइव से बने रहे। नीतीश कुमार दलाई लामा से मिलने पहुंचे थे, वहां की तस्वीरें आपको दिखाई हैं। पटना पहुंच चुके हैं नीतीश कुमार, देखना होगा आगे क्या फैसले लेते हैं। फिलहाल शांत हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।